हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं उबले हुए आलू और गेहूं के आटे से बहुत ही खस्ता namakpare. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इसे स्टोर करके एक दो महीने के लिए रख भी सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं हूं झुनी सिंह और मेरी कुकिंग चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देर न करते हुए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई या पैन लेंगे, उसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच ऑयल। आप इसे घी में भी बना सकते हैं। namakpare घी में और भी टेस्टी बनते हैं। तेल को गर्म होने के बाद उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच अजवाइन। दोनों से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आती है। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक के टुकड़े और दो हरी मिर्च को हमने कद्दूकस कर लिए हैं। इन सभी चीज़ों को हमें लो आंच पर भून लेनी है। अब एक चम्मच कसूरी मेथी को भी हाथों में इस तरह से क्रश करते हुए इसमें हम डाल देंगे और इसे भी हम लो आंच पर थोड़ी देर भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया के पत्ते। इससे कलर बहुत ही बढ़िया आती है। सभी चीज़ों को हमें लो आंच पर ही इस तरह से भून लेनी है। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई कप पानी। पानी डालने के बाद आंच को हम मीडियम कर लेंगे और इसमें डालेंगे हम एक छोटी चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार। थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च भी इसमें डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आती है। पानी में जब उबाल आ जाए तो गैस को लो करेंगे और इसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा और इस तरह से इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें इसे लो आंच पर ही अच्छे से मिक्स करनी है। आपने तो namakpare बहुत तरह से बनाए होंगे, लेकिन इस तरह से एक बार बनाकर देखिएगा, बहुत ही crispy बनते हैं, कम तेल में ही बनते हैं। namakpare को और भी खस्ता बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे दो चम्मच सूजी और सभी चीज़ों को हमें लो आंच पर अच्छे से मिक्स कर लेनी है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग को रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे ढककर थोड़ी देर के लिए रख देते हैं। थोड़ी देर के बाद हम इसे एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और दो उबले हुए आलू को इस तरह से हमने कद्दूकस कर लिए हैं। इसे भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे हाथों से इस तरह से मसलते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम पानी नहीं डालेंगे, आलू के मॉइस्चर से ही ये बढ़िया से आटे गुथ जाएंगे। तो हमें इसे सख्त डो बनानी है। ये देखिए, यहाँ पर हमने खूब बढ़िया से इसे गूंथ कर सख्त डो बना लिए हैं। अब हम एक इस तरह से बड़े साइज की लोई लेंगे और इसे हमें रोटी की तरह बेलनी है। रोटी से थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए। अगर किनारे से फटे तो आप इसे हाथों से खूब बढ़िया से शेप देते हुए रोटी की तरह बेल लीजिए और किनारे के साइड को इस तरह से चाकू से काट के हटा लीजिए। आप इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। आप इस namakpare को मोटा पतला जैसा भी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। बहुत ही crispy बनती है।
चाकू या फिर पिज़्ज़ा कटर से आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं। मैं यहाँ पर चाकू की सहायता से इस तरह से लंबे शेप में इसे कट कर ले रही हूँ। काटने के बाद चाकू या फिर पलटन से आप इस तरह से किसी प्लेट में निकाल कर रख लीजिए। सभी namakpare को आप इसी तरह से पहले बनाकर रख लीजिए। अगर ये एक के ऊपर एक रखे हुए हैं ना तो चिपके हैं तो कोई बात नहीं। अगर आप इसे तेल में फ्राई कीजिएगा तो सभी namakpare अलग हो जाएंगे। तेल में डालने के बाद इसे आप एक बार धीरे से इस तरह से पलटन से इस तरह से चला लीजिए ताकि सारे namakpare अलग हो जाए। हमें इसे मीडियम आंच पर फ्राई करनी है। इसी तरह उलटते पलटते बढ़िया से हम इसे फ्राई कर लेंगे। एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही crispy बनती है और बहुत ही टेस्टी namakpare बनती है। आपको आवाज़ से ही पता चल रही होगी कि कितनी crispy बनी है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.